Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों से शेयर करने वाली हूँ Matar Aloo ki sabji बनाने का बहुत ही अलग और टेस्टी तरीका, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो आप इस तरीके से एक बार Matar Aloo ki sabji घर पे जरूर ट्राई करके देखिए, उम्मीद है आपको ये बहुत पसंद आएगा। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। Matar Aloo ki sabji बनाने के लिए हम सबसे पहले गैस ऑन करेंगे और कुकर को अच्छे से गर्म होने देंगे। कुकर गर्म हो चुका है। अब इसमें हम थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल ऐड करेंगे। आप चाहें तो यहाँ पे कोई भी कुकिंग ऑयल का यूज कर सकते हैं और ऑयल को अच्छे से गर्म होने दें। देखिए ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका है। अब इसमें हम दो तेज़पत्ता ऐड करके इसे हल्का सा फ्राई कर लेंगे। जब ये हल्का सा फ्राई हो जाएगा तो अब इसमें हम दो मीडियम साइज का बारीक कटा हुआ प्याज ऐड करेंगे और हम प्याज को अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे हम मीडियम फ्लेम में अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाने तक फ्राई कर लेंगे। देखिए प्याज अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब इसे हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम तीन मीडियम साइज का कटा हुआ आलू ऐड करेंगे। आलू अपने ज़रूरत के हिसाब से भी ले सकते हैं। अब इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे और हम आलू को मीडियम फ्लेम में हल्का सा फ्राई कर लेंगे। देखिए आलू हल्का सा फ्राई हो चुका है। अब इसे हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम एक बड़ा साइज का बारीक कटा हुआ टमाटर ऐड करेंगे। अब इसमें हम एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, एक चम्मच जीरा पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लगभग लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। वन फोर्थ चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर और नमक ऐड करेंगे। नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करें। अब इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे और हम मसाला को मीडियम फ्लेम में अच्छे से फ्राई करेंगे जब तक कि टमाटर अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए। देखिए टमाटर एकदम अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है और हमारा जो मसाला है वो भी अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब इसमें मटर ऐड करेंगे। तो मैंने हाफ के जी मटर को छील के उसके दाने को मिक्सर के जार में पीस के इस तरीके से इसका पेस्ट बना लिया है। अब इसमें हम थोड़ा सा मटर का दाना भी ऐड करेंगे। अब इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे हम मसालों के साथ मीडियम फ्लेम में तीन से चार मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे, जिससे कि मटर का जो कच्चापन है वो अच्छे से निकल जाएगा। देखिए इसे फ्राई करते हुए तीन से चार मिनट हो चुका है और मटर भी मसालों के साथ अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब इसमें हम एक गिलास पानी ऐड करेंगे। अब इसे हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
देखिए अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब इसमें हम लास्ट में थोड़ा सा कसूरी मेथी और आधा चम्मच देसी घी ऐड करेंगे, जिससे कि आलू मटर की जो सब्जी है उसमें बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। अब यहाँ पे हम कुकर का ढक्कन बंद कर देंगे और इसे हम मीडियम फ्लेम में दो से तीन सीटी आने तक पकने देंगे। देखिए कुकर अच्छे से ठंडा हो चुका है। अब हम कुकर का ढक्कन हटा देते हैं। देखिए इससे क्या खुशबू आ रहा है जिसे मैं आपको बता नहीं सकती। अब इसे हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए हमारा बहुत ही अलग तरीके से आलू मटर की सब्जी बन के रेडी है। अब मैं आपको गर्मा गर्म Matar Aloo ki sabji को सर्व करके दिखाती हूँ। देखिए कितना बढ़िया Matar Aloo ki sabji बन के रेडी है और आपने देखा कि इसे हमने बिल्कुल एकदम आसान और अलग तरीके से बनाया है। अब इसे आप गर्मा गर्म रोटी, चावल, पराठा किसी साथ भी सर्व कर सकते हैं। सभी के साथ खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। तो आप भी इस तरीके से एक बार Matar Aloo ki sabji घर पे जरूर ट्राई करके देखिएगा। उम्मीद है आपको ये बहुत पसंद आएगा। लेकिन मानिए आप इस तरीके से एक बार Matar Aloo ki sabji बना लेंगे तो सब आपकी तारीफ करते नहीं थकेंगे। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कर दे और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को प्रेस कर दे, जिससे मेरी आने वाली नेक्स्ट रेसिपी की आपको नोटिफिकेशन मिल सके। तब तक के लिए take care and good bye. Thank you for watching.